Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. जैसे कि आप सब जानते हैं my government quiz, इससे रिलेटेड आपने दो तीन क्विज़ पहले किए होंगे जो मैंने आप लोगों को बताए थे। अभी यहाँ पे आप देखेंगे टोटल नौ क्विज़ है आप लोगों के लिए अवेलेबल, जिसमें कुछ की डेडलाइन या आई I mean mean, कुछ की लास्ट डेट तीस सितंबर है। तो आइए देखते हैं हमें कैसे my government quiz अटेंड करना है और कौन-कौन सी क्विज़ हैं। तो सबसे पहले आप गूगल में जाएंगे और quiz dot my G O V dot in लिखेंगे, same as it is small letter में आपके सामने मेन पेज ओपन होके आएगा और यहाँ पे आपको क्विज़ दिखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा है देखो अपना देश वेबिनार क्विज़, फिर ये कल्चर हेरिटेज पे है, ये आप देखेंगे पोषण अभियान क्विज़ है, फिर यहाँ पे देखो अपना देश पे है do you know your census quiz पे है, N E F N E P transforming India quiz है, देखो अपना देश ये पंजाब वाला है, S T I P quiz twenty twenty quiz और आयुष फॉर इम्यूनिटी क्विज़, ये सब कुछ है। नीचे आप जाएंगे यहीं पर से नीचे अगर तो आपको और क्विज़ दिखेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो जो ये देखो अपना देश है उसमें बहुत सारे अलग-अलग कैटेगरी के और हैं क्विज़। तो यहाँ पे चलिए मैं एक बताती हूँ, Ayush for ministry quiz participate now. तो ये तो यहाँ से देखिए खुल रहा है, पार्टिसिपेट now मैंने क्लिक किया है तो ये देखिए, तो यहाँ पे हम सब जानते हैं हमें टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ने होते हैं। ये देखिए तो इसके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या दिए हुए हैं कि ये टेन क्वेश्चन है, वन ट्वेंटी सेकेंड्स का है, one twenty seconds means two minute का है। This question will be randomly picked from the question bank, ये आप सब जानते हैं। Winner will be adjust on the basic of maximum number of correct answer. In case of multiple participant have given same number of correct answer, the participant who take the least time to complete the quiz will be adjust the winner. You can skip a tough question and come back to it later. The quiz will be quiz will start as soon as you click the start quiz button. तो ये हम सब जानते हैं। यहाँ पे log in to play quiz पे हमें क्लिक करना है एंड यहाँ पे आप देखेंगे कि my gov quiz पे हम क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे सिंपली हमें क्या करना है, अगर हमारा लॉगिन है, पहले से हम रजिस्टर हैं तो हमें लॉगिन पे क्लिक करना है और अगर हम रजिस्टर नहीं हैं तो हमें क्रिएट अकाउंट पे जाना है और हमें अकाउंट क्रिएट करने के बाद अपना जो भी उसमें सामने में क्विज़ दिख रहे हैं वो अटेंड करना है। फिर आप सब जानते हैं यहाँ पे डिजिटल सर्टिफिकेट्स आप लोगों को मिलता है। तो ये देखिए यहाँ पे आपको सिंपली अपना ईमेल आईडी पासवर्ड लिखना है या फिर दो तरीके से है आपका लॉगिन करने का प्रोसेस, या आप ईमेल आईडी पासवर्ड लिख के कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पे email ID password login with OTP करना होगा, जो मोबाइल में या ईमेल में आपका ओटीपी आएगा। और अगर आपका अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे आपको रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना होगा। तो आप सब बहुत से लोग जानते हैं, बहुत बार आप कर भी चुके हैं my government quiz. हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स नहीं जानते हों तो वो भी करिए, क्योंकि यहाँ पे अभी टोटल नौ क्विज़ अवेलेबल है। देखो अपना देश के ऊपर में ही तीन से चार क्विज़ हैं, पोषण अभियान पे है, do you know your census पे है, N E P transforming India पे है, S T I P twenty twenty quiz है and Ayush for immunity quiz. ये सारे टोटल नाइन क्विज़ हैं। इसे अलग अलग टाइम पे आप दे सकते हैं। सर्टिफिकेट्स आपको मिलेंगे, टोटल नाइन सर्टिफिकेट्स आपको मिल सकते हैं गवर्नमेंट के तरफ से, ई सर्टिफिकेट, और ये फ्री है, इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं है और ये गवर्नमेंट के तरफ से है। सिंपली आपको जाना है और बहुत ही इजी प्रोसेस है। यहाँ take quiz dot my G O V dot in लिखना है और टेक क्विज़ पे या पार्टिसिपेंट नाउ पे क्लिक करना है और क्विज़ देना है। अगर आपको आप पहली बार दे रहे हैं और आप नहीं जानते हैं किस तरीके से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है या लॉगिन आप करना है, तो मेरे यूट्यूब चैनल में इससे रिलेटेड भी एक वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर आपको मिलता है तो बेटर है, नहीं मिलता तो आप मुझे ज़रूर बताइए, मैं आप लोगों की हेल्प ज़रूर करूँगी। बट इस क्विज़ को दीजिए क्योंकि आप लोगों को इसमें से डिजिटल सर्टिफिकेट्स मिलेंगे और ये फ्री है, गवर्नमेंट का है। तो I hope इस वीडियो में मैंने जो भी कुछ बताए होंगे वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल online learning को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.